नमस्कार दोस्तों, मैं सूरजमल आपके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सब लोगों का स्वागत करता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप और आपका पूरा परिवार स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं श्रिम्प मार्केट के बारे में। इंडिया का जो श्रिम्प मार्केट है वो आने वाले टाइम पे उसका क्या आउटलुक है। श्रिम्प मार्केट है आने वाले पाँच सालों के लिए 14.5 परसेंट के सीजीआर से ग्रोथ करेगा। ये एक I M A R C group है जो इस मार्केट की स्टडी करता है और रिसर्च करता है इसके बारे में। श्रिम्प दिखता कैसे है? श्रिम्प इस प्रकार दिखता है। seafood है, उसके अंदर बहुत सारे और भी आते हैं, लेकिन हम आज बात करेंगे श्रिम्प फूड मार्केट के बारे में। श्रिम्प का अगर आप कंजम्पशन करते हैं तो उसके कौन-कौन से बेनिफिट हैं? Weight loss and maintenance, eye health के लिए, स्पेशली रेटिना के लिए, बोन स्ट्रेंथ जिसमें विटामिन डी और फॉस्फोरस होता है उसकी वजह से बोन स्ट्रेंथ होती है ज़्यादा, mood booster and brain health के लिए, एक ब्रेन से रिलेटेड बीमारी होती है अल्जाइमर जो यूरोपियन कंट्रीज में मैक्सिमम होती है। ये श्रिम्प का अगर आप कंजम्पशन करते हैं तो अल्जाइमर डिजीज होने के चांसेस कम हो जाते हैं। फिफ्थ नंबर की है वार्ड ऑफ कैंसर्स, मतलब कैंसर से आपको बचाता है क्योंकि इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं और बहुत सारे केमिकल होते हैं जो आपको अनवांटेड सेल्स की जो ग्रोथ है उसको रोकते हैं। छः नंबर का स्किन प्रोटेक्शन, सात नंबर का प्रोटेक्ट्स अगेंस्ट हार्ट डिजीज, जो एलडीएल जिसको बोलते हैं बैड कोलेस्ट्रॉल और जो एचडीएल है जो बोलते हैं गुड कोलेस्ट्रॉल, ये एलडीएल को रिड्यूस करता है और एचडीएल को इंक्रीज करता है। इसलिए ये बोलते हैं कि हार्ट के लिए भी एक अच्छा है। और इसके अंदर एक और क्वालिटी पाई जाती है एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज, इसकी वजह से भी ये हार्ट के लिए अच्छा माना जाता है। वुमेन्स हेल्थ, ये वुमेन्स की हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। अब हम बात करते हैं श्रिम्प मार्केट में काम करने वाली कंपनी ApexFrozenFoods के बारे में। इस कंपनी का आईपीओ सन 2017 के अंदर एक सौ पचहत्तर रुपये पर शेयर के भाव पे आया था और इसकी लिस्टिंग एक सौ निन्यानवे रुपये पर शेयर के भाव पे हुई थी, यानी कि 14.22% प्रीमियम पर। ये एक कम, इंटीग्रेटेड कंपनी है और इसका जो रेवेन्यू है वो मैक्सिमम रेवेन्यू वो एक्सपोर्ट से आता है। ये यूएसए, यूरोपियन कंट्रीज और चाइना को अपना एक्सपोर्ट करती है। इस कंपनी ने अपना ऑपरेशन है 1995 के अंदर शुरू किया था। ये हैचरी फार्मिंग में इन्वॉल्व है company, pre processing, processing food और अभी इसने रिसेंटली एक रेडी टू ईट प्लांट का इनॉग्रेशन भी किया है। ये जो कंपनी है इसके प्रोडक्ट्स कौन से हैं? White shrimp, black tiger shrimp, इसके जो मेन है वो दो प्रोडक्ट हैं। कस्टमर्स के हैं मैक्सिमम फूड कंपनीज है, रिटेल चेन्स है, रेस्टोरेंट है, क्लब स्टोर्स है and distributors across the world, USA, European Union and China. Revenue अगर कंट्रीब्यूशन देखो मैं एफ आई ट्वेंटी का, तो इसका यूएसए से 86%, यूरोपियन यूनियन से 10% और चाइना से 4% का इसका रेवेन्यू आता है।
इसकी खुद की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क इसका खुद का है, इसलिए इसके जो मार्जिन है वो हमेशा ही हाई रहते हैं। इस कंपनी के पास में खुद का 1500 मैट्रिक टन का कोल्ड स्टोरेज कैपेसिटी है जो ये खुद ओन करता है और इसके पास में खुद के व्हीकल्स हैं, उसके द्वारा ये अपने जो आइटम्स हैं उनको डिस्ट्रीब्यूट करता है। इस कंपनी के पास लगभग 20,000 मैट्रिक टन प्रोसेसिंग की कैपेसिटी है और इसने भी एक नया प्लांट है जो रेडी टू ईट प्रोडक्ट्स के लिए स्पेशली लगाया है, जो 5000 मैट्रिक टन पर एनम की जिसकी कैपेसिटी है। इसके अंदर मार्जिन होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ये इस कंपनी के लिए एक बहुत ही अच्छी चीज़ है जो आने वाले टाइम पे इस कंपनी का प्रॉफिट है वो कई टाइम पे बढ़ा सकती है। इस कंपनी के पास में 1800 एकड़ की खुद की लैंड है जिस पे ये कंपनी अपना फैसिलिटीज़ हैं वो और जो हैचरी फार्मिंग है वो करती है। पहले ये कंपनी बाकी जगह से या बाकी कंपनी से लीज पे लेके ये अपनी फैसिलिटी चलाती थी। Recent development ready to eat जो उन्होंने अभी रिसेंटली प्लांट लगाया है उससे उन्होंने एक्सपोर्ट स्टार्ट कर दिया है। ये कंपनी के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। ये कंपनी पिछले तीन साल से 162 करोड़ रुपए की लागत से अपना कैपेक्स कर रही थी जो कंप्लीट हो गया, जिसके अंदर एक प्लांट है और टू न्यू हैचरीज हैं जिसके अंदर ये अपना कारोबार कर रहे हैं, वो ऑलरेडी कंप्लीट हो गया। तो ये भी एक इस कंपनी के लिए अच्छी चीज़ है। इन्होंने चाइना मार्केट के अंदर अपनी प्रेजेंस को बढ़ा दिया। फ्यूचर प्लान्स क्या हैं? फ्यूचर प्लान है क्योंकि कंपनी ने ऑलमोस्ट कैपेक्स है वो कंप्लीट कर लिया है, अब सिर्फ इसका जो फोकस है वो फ्री कैश फ्लो कंपनी के लिए जनरेट करें ताकि जो इन्वेस्टर उनको मैक्सिमम प्रॉफिट हो सके। इन्होंने कुछ अप्रूवल्स हैं वो ऑलरेडी इनको यूरोपियन यूनियन से मिल चुके हैं, कुछ अप्रूवल्स के लिए वेट कर रहे हैं ताकि जो नया रेडी टू ईट सेगमेंट इन्होंने शुरू किया है वो उसको यूएसए और चाइना को केटर कर सके। यूरोपियन यूनियन से इनको ऑलरेडी अप्रूवल्स मिल चुके हैं। अब अगर मैं बात करूँ इस कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में, इस कंपनी का मार्केट कैप है 848 करोड़ रुपीस, मतलब अभी ये स्मॉल कैप है, छोटी कंपनी है। करंट प्राइस है two seventy one rupees, fifty two week high three two nine, low two hundred, stock P eighteen point eight की पी पे है, बुक वैल्यू एक सौ सैंतीस, dividend yield zero point seven four, R O C seventeen point nine, R O E sixteen point two और फेस वैल्यू 10, जो एक अच्छी चीज़ है। अगर मैं इसकी सेल्स देखूं तो आप सेल्स देख सकते हैं मार्च 2018 के अंदर ट्रिपल नाइन नौ सौ निन्यानवे करोड़ रुपए थी, मार्च 19 के अंदर आठ सौ पचहत्तर करोड़ रुपए, मार्च 20 के अंदर आठ सौ सत्ताईस करोड़ रुपए। अभी टीटीएम 9 महीने का अगर इसका देखें हम इसका सेल्स तो 777 करोड़ रुपए। तो ये ऑलरेडी एक अच्छे कैपेक्स इन्होंने कर लिया है और धीरे धीरे इसकी सेल्स हैं वो इंक्रीज हो रही हैं। तो ये कंपनी के लिए बहुत अच्छी चीज़ है और इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो भी धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है।
अगर इनका नेट प्रॉफिट देखें तो वो भी इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि मार्च 2020 से तो ये कोरोना की वेव्स आना शुरू हो गई थी, लॉकडाउन हो गया था यूएसए में, और इसका जो मैक्सिमम जो रेवेन्यू है वो यूएसए से आता है या बाकी यूरोपियन कंट्रीज से आता है, तो इसलिए इसको इफेक्ट पड़ा था। लेकिन अभी हर जगह ओपन अप हो चुका है और इनके जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी डिमांड है यूरोप में और जो यूएसए है वहाँ पे मैक्सिमम डिमांड है इसकी। तो इस आने वाले टाइम पे ये कंपनी है आपको अपने पोर्टफोलियो में लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करनी चाहिए। अब अगर मैं बात करूँ इस कंपनी का नौ महीने का रेवेन्यू सात सौ सतहत्तर करोड़ रुपए है और इस कंपनी की मार्केट कैप है आठ सौ पैंसठ करोड़ रुपए। तो इसमें अगर मैं आपको तीन महीने का और इसमें अगर रेवेन्यू ऐड करूँ तो मार्केट कैप से ज़्यादा तो इस कंपनी का रेवेन्यू ही है। तो आप सोच सकते हैं कि इस कंपनी में यहाँ से ग्रोथ होने की पॉसिबिलिटीज़ हैं वो कितनी ज़्यादा हैं। कैश अवेलेबल इस कंपनी के पास में seven point two three crore rupees है और डेबिट अगर इसमें कंपनी पे देखूँ तो एक सौ सैंतालीस पॉइंट आठ करोड़ रुपए है। तो डेट है वो सिर्फ शॉर्ट टर्म के लिए है, वर्किंग कैपिटल के लिए इन्होंने डेट ले रखा है। इस कंपनी के ऊपर लॉन्ग टर्म कोई भी लोन नहीं है। टोटल शेयर्स है इस कंपनी के पास में तीन करोड़ बारह लाख और पचास हज़ार। जो प्रमोटर हैं वो seventy two point six two percent की होल्डिंग रखते हैं, जो है दो करोड़ छब्बीस लाख तिरानवे हज़ार सात सौ पचास शेयर हैं वो प्रमोटर खुद होल्ड करते हैं। एफ I S की होल्डिंग 0.19 परसेंट की, डी I S की होल्डिंग 5.28 परसेंट की। तो टोटल अगर मैं शेयर मिला दूं और उसके बाद में जो पब्लिक के लिए शेयर बचते हैं वो सिर्फ और सिर्फ छियासठ लाख छियालीस हज़ार आठ सौ पिचहत्तर शेयर बचते हैं। तो इसके जो मैक्सिमम होल्डिंग है वो प्रमोटर के द्वारा एफ I S और डी I S hold करते हैं, तो पब्लिक के लिए इसके अंदर फ्लोटिंग शेयर है वो कम है। तो मैं अब यहाँ से उम्मीद करता हूँ कि आने वाले टाइम पे इस कंपनी की प्रॉफिट जैसे जैसे बढ़ेगी, फ्री कैश फ्लो जैसे जैसे बढ़ेगा, ये कंपनी आने वाले टाइम पे आपको बहुत अच्छा रिटर्न कमा के दे सकती है। आप देखते हैं कि इस कंपनी का ऑल टाइम हाई है वो 937 रुपीज़ है, जो 7 दिसंबर 2017 में बनाया था। सितंबर में कंपनी लिस्टेड हुई थी एक सौ निन्यानवे रुपये पे और दिसंबर में इस कंपनी ने नौ सौ सैंतीस रुपये का हाई बनाया था। उसके बाद में इस कंपनी के साथ में एक प्रॉब्लम हुई थी। जनवरी 2018 के अंदर इनकम टैक्स ने इस कंपनी के ऊपर सर्वे या सर्च किया था, इसकी जितने भी साइट्स हैं। उसके बाद में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने खुद ने एक स्टेटमेंट दिया था कि इस कंपनी में ऐसी कोई भी एबनॉर्मलिटीज नहीं मिली जो इस कंपनी के बिजनेस को कभी भी हार्म कर सके, और इसके मैनेजमेंट ने सर्च और सर्वे के टाइम पे सबसे अच्छा सपोर्ट इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के ऑफिशियल्स को दिया है। तो ये एक अच्छी चीज़ है इसके लिए, और उसी रीजन की वजह से ये कंपनी का जो शेयर है वो वहाँ से नीचे आया था।
इसकी इंडस्ट जो ये इंडस्ट्री जिसमें काम करती है उसका पी है 66 और ये जो स्टॉक है वो 18 के पी पे अवेलेबल है। दूसरी चीज़, इसका जो बेस है वो भी छोटा है, 800 करोड़ के आसपास की कंपनी है तो बेस है वो भी छोटा है। तो अगर इसके प्रॉफिट में आने वाले टाइम पे हल्का फुल्का भी ग्रोथ दिखेगी तो ये इस कंपनी के लिए एक बहुत अच्छी चीज़ होगी और वो इस कंपनी के स्टॉक को यहाँ से कई गुना Multibagger रिटर्न्स दे सकता है। मैं आपको बोलता हूँ कि हर डिप में आप इस कंपनी के शेयर को परचेज कीजिए। 270 के आसपास इसका स्टॉक प्राइस है। 270 से लेके आप 240 रुपए तक इस कंपनी के स्टॉक को आप ऐड कीजिए। 220 रुपए का क्लोजिंग बेसिस पे आप स्टॉप लॉस लगाइए और आप इस कंपनी के स्टॉक को मिनिमम 3x return के लिए, लॉन्ग टर्म का 3x minimum return के लिए आप इस कंपनी के शेयर को आप होल्ड कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपके काम भी आएगा। धन्यवाद और आप सब लोग अपने घर पे रहिए और सुरक्षित रहिए। और अगर अभी तक भी अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके लिए एक से एक अच्छा वीडियो बनाकर फ्यूचर में आपको देता रहूं। धन्यवाद।